हेलो स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन गिवन है, the number of student who take both the subject mathematics and chemistry is thirty, ठीक है। This represent ten percent of enrolment in mathematics, ठीक है। तो अगर हम लोग मैथमेटिक्स में नंबर ऑफ स्टूडेंट अगर मैथमेटिक्स में हम लोग एक्स एज्यूम कर लें तो ये क्या हो जाएगा, एक्स का टेन परसेंट कितना होगा, एक्स का टेन परसेंट किसके इक्वल होगा, थर्टी के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x equal to three hundred आ जाएगा। सिमिलरली सेम चीज twelve percent enrolment in chemistry की बात करें तो अगर number of element in chemistry अगर हम लोग वाई एज्यूम कर लें तो ये कितना हो जाएगा, वाई का ट्वेल्व परसेंट किसके इक्वल होना चाहिए, थर्टी के इक्वल होना चाहिए, ठीक है। यहाँ से अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, y की वैल्यू टू फिफ्टी आ जाएगी, ठीक है। The number of student who takes at least one of these two test, ठीक है, यानी हमें number of element in M union C की बात कर रहा है, ठीक है। तो एन एम यूनियन सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, n of M plus n of C minus n of M intersection C, ठीक है। M of N intersection C की वैल्यू थर्टी हमें गिवन है, तो ये कितना हो जाएगा, three hundred plus two fifty minus thirty, ठीक है। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास, फाइव ट्वेंटी के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे कौन सा ऑप्शन मार्क कर सकते हैं, ए ऑप्शन मार्क कर सकते हैं, ठीक है।